नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं Chef poonam आपके अपने चैनल पे एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम बनाएंगे Tutti frutti ice cream, क्योंकि आइसक्रीम की सीरीज़ चल रही है, एक के बाद एक बहुत ही अच्छी अच्छी आइसक्रीम आपको सीखने को मिलेगी। गर्मियों में अक्सर हम आइसक्रीम मार्केट से लेके आते हैं, लेकिन आप घर पे ही बहुत ही easy तरीके से बना सकते हैं। बच्चों को बहुत पसंद होती है, बड़ों को भी बहुत ज़्यादा ही अच्छी लगती है, तो क्यों ना इसे घर में बहुत ही रिजनेबल प्राइस में बनाया जाए और खाने में तो ये सुपर सुपर tasty होती है। तो चलिए इसे फटाफट बनाना सीख लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले हमें लेना है जीएमएस पाउडर, जो कि हमारी आइसक्रीम की वॉल्यूम को बढ़ाता है। इसके साथ साथ हमें लेना है सीएमसी पाउडर, जो कि आइसक्रीम को मेल्ट नहीं होने देता है। अब हम लेंगे कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर जो है आइसक्रीम को गाढ़ा करने के लिए यूज़ करते हैं। एट टेबल स्पून हमें शुगर लेना है। फुल फैट हमें मिल्क लेना है हाफ़ लीटर। अब हमें एक पैन में इसे ट्रांसफ़र कर लेना है। हमेशा कच्चा दूध ही यूज़ कीजिए आइसक्रीम बनाने के लिए। एक कप कच्चा दूध हमने अलग कर लिया है। अब इसमें हम डेढ़ टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। वन फोर टी स्पून इसमें सीएमसी पाउडर ऐड करेंगे। डेढ़ टेबल स्पून हमें इसमें जीएमएस पाउडर ऐड करना है। आप सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। इसका एक अच्छा सा घोल तैयार कर लेंगे। तब तक हमने दूध को बॉयल होने के लिए रख दिया है। एक उबाल आने के बाद इसमें हमें शुगर ऐड करनी है। शुगर मेल्ट होने तक हमें इसे पकाना है, इसे चलाते रहेंगे और शुगर हमारी मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें हमें जो घोल हमने बना के रखा हुआ था उसको ऐड करना है। इसको हमें ऐड करते जाना है और साथ ही साथ इसे मिक्स भी करते जाना है, जिससे कि इसमें कोई एयर बबल्स ना पड़े, इसमें मलाई ना जमे। और ये सारा काम हमें एकदम स्लो फ्लेम पे करना है। दस मिनट में ही ये जो दूध है वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा, इसका टेक्सचर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा, क्रीमिश हो जाएगा ये। अब इसे हमें ठंडा करना है। एक भगोने में हमने ठंडा पानी ले लिया है और इसे रख दिया है। इसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि इसमें मलाई ना जमे। ये जो बैटर था वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हमें लेना है एक एयर टाइट कंटेनर, उसमें हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे कवर करके ओवरनाइट के लिए रख देंगे या चार पाँच घंटे के लिए भी आप रख सकते हैं। उसके बाद ये देखिए बहुत अच्छे से ये सेट हो चुका है। अब इसमें हम कट के निशान लगाएंगे नाइफ़ से। उसके बाद हमें स्पून से इसे खुरचते हुए निकालना है, जैसे कोई चीज़ हम खुरचते हैं। इससे क्या होगा, जब हम इसे चर्न करेंगे तो उसे चर्न करना बहुत ही easy हो जाएगा, वरना डायरेक्ट अगर हम इसे बीटर से बीट करेंगे तो ये अच्छी तरीके से बीट भी नहीं होगा। इसे हमने एक अलग बाउल में निकाल लिया है।
अब हम इसे बीटर से बीट करेंगे और स्लो नंबर से हाई नंबर तक हमें इसे बीट करना है। और बीट करने के बाद इसका जो वॉल्यूम है थोड़ा सा बढ़ जाएगा और इसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये बीट हो चुका है। अब हमें लेना है एक दूसरा बाउल, उसमें एक कप हम क्रीम ऐड करेंगे। ये केक बनाने वाली क्रीम है, आप चाहे तो अमूल की फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। इसे भी हम बीट कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से बीट हुआ है। अब दोनों चीज़ों को हमें मिक्स करना है, क्रीम और आइसक्रीम दोनों को हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमें जिस भी फ्लेवर का आइसक्रीम बनाना है वो हम इसमें फ्लेवर ऐड करेंगे। तो आज हम बना रहे हैं Tutti frutti, इसके लिए हमने ऑरेंज फ्लेवर लिया है और इसके दो चार ड्रॉप ऐड कर देंगे। अब इसमें हमें थोड़ा सा कलर ऐड करना है, ऑरेंज कलर। आप लिक्विड कलर भी ले सकते हैं, जो भी आपके घर में अवेलेबल हो वो कलर आप ले सकते हैं। अब इसमें हम ग्रीन कलर की Tutti frutti ऐड करेंगे, बहुत अच्छा कलर लग रहा है। रेड कलर की Tutti frutti ऐड करेंगे, देखिए लग रहा है ना बिल्कुल कलरफुल। इसे मिक्स कर देंगे। ये हमारी जो आइसक्रीम है वो रेडी हो चुकी है सेट होने के लिए। इसे हमने एयर टाइट में ट्रांसफ़र कर दिया है, इसे टैप कर दिया जिससे इसमें एयर बबल्स ना पड़े। ऊपर से हम थोड़ी सी Tutti frutti भी ऐड कर देंगे जिससे देखने में थोड़ा सा और ज़्यादा ही अच्छा लगे। इसके बाद हमें लेना है क्लीन रैप। क्लीन रैप से इसे रैप कर देंगे अच्छी तरीके से, जिससे कि इसमें जो आइस क्रिस्टल होते हैं वो ना जमे। अब इसका कवर लगा देंगे और इसे सेट होने देंगे ओवरनाइट के लिए या फिर सात आठ घंटे के लिए। उसके बाद जो आइसक्रीम है हमारी, देखिए कितनी ज़बरदस्त बनी है, बहुत ही अच्छी सेट हुई है, कलरफुल लग रहा है देखने में ही और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। और ये देखिए इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल मार्केट की जैसा लग रहा है, कोई देख के बता ही नहीं सकता है कि इसे आपने खुद घर में बनाया है। बहुत ही perfect tutti frutti ice cream बनी है, आप इसे कभी भी बना के खा सकते हैं। बच्चों को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब मैं मिलूँगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक देखते रहिए Chef poonam GHAR KI RASOI।